एजी टू डिजाइन में आपका स्वागत है आज हम सिखेंगे पार्टिंग लाइन ड्राफ्ट ड्राप्ट वन को डिलीट करें Futures पे किलिक करें Drop पे किलिक करें Parting Line बाले बॉक्स में किलिक करें Drop Angle में आप Angle अपने requirement के हिसाब से input करें हम यहाँ पे 14 degree एंटर करेंगे Direction Drop का Direction देसे हम यह Direction सेलेक्ट करेंगे और Parting Lines हम यह सेलेक्ट करेंगे और ओके कीजिए तो यह देखिए Parting Line ड्राप्ट अपलाए हो गया आप चाहें तो Reverse Direction भी कर सकते हैं ड्राप्ट टू पे राइट किलिक करें Edit Future और यहाँ पे Reverse Direction कीजिए और ओके कीजिए तो यह देखिए Parting Line ड्राप्ट अपलाए हो गया Reverse Direction में बहुत आसान है आप Practice करते रहें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद